अज़िए निश्कार दोस्तों मैं हो जिग्रिश पर्मार और आप सब का स्वागत करता हूं बिरिस चैनल निभेश क्यान में आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं टाटा याई लाइफ एंस्चुरंस के स्मार्ट इंकम प्लस स्कीम के बारे में दोस्तों यह एक एक guaranteed maturity benefit वाली स्कीम है शुरू करने से पहले में आपको बता दो इस वीडियो को अंत तक देखना बेहत ज़रूरी है अगर आपको यह वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक करें कमेंट करें शेर भी करें और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज प्रकार के उप्षन इसमें अवेलेबल है कस्टमर सेग्मेंट में यंग है और सिंगल है जो जस्ट मैरीड है और मैरीड विट किस तीनों प्रकार की कस्टमर्स इसके अंदर इंव्रस्मेंट कर सकते हैं यहाँ पर आपको अपने एन्यूल प्रीमियम के 110 प्रसंट जितना इंशरेंस कावर भी मिलेगा अभी सबसे पहले बात करते हैं राइक प्लान की तो यहां पर प्रीमियम टर्म एन प्रीमियम टर्म 7 15 10 21 12 25 इस तरह की प्रीमियम टर्म और पॉलिसी टर्म अभी लेबल है जानि की साथ साल पैसा भरना है एक साल खाली जाएगा और अगले एक साल खाली जाएगा और उसके बाद और 12 साल तक आपको regular income पैसा मिलेगा यहां पर आपको देखना है कि आपको कि पैसा कितना मिलेगा तो अब इस टेबल पर थोड़ा ध्यान दीजिए कि अगर आप साथ साल की पॉलिसी प्रीमियम टर्म सिलेक करता है तो आपको अपने अन्यूल प्रीमियम का 120 परसंट जितना रिटर्न आपको हर साल वापस मिलेगा अगर आप 10 साल की पॉलिसी प्रीमियम टर्म सिलेक करता है तो आपको आपको अन्यूल प्रीमियम का 140 परसंट जितना आपको रिटर्न वापस मिलेगा और अगर आप 12 साल की पॉलिसी प्रीमि नहीं मिलेगा और यहाँ पर साथ में आपको guaranteed maturity payout भी मिलेगा अब बात करेंगे endowment option की तो यहाँ पर आपने जो policy term select की है उसके आखरी में अगर आपने 10 साल की policy term select की है तो उसके आखरी में 20 21 साल में आपको लमसम पैसा मिलेगा साथ साल की policy term में आपको 15 साल, 14 और 15 साल में आपको पैसा मिलेगा और अगर आपने 12 साल की policy term select की है तो आपको 24 और 25 साल पे आपको लमसम पैसा direct मिलेगा इस बीच आपको कुछ भी नहीं मिलेगा इसके साथ अगर आप add-on rider रेला चाहे accidental death का और weaver of premium का तो ये भी आप इसके अंदर ले सकते है आईए अब एक example देखते है regular plan का और endowment plan का तो यहाँ पर सबसे पहला example हम लेंगे regular income का तो इसमें analyze जो premium हमने select किया है वो है 1,00,000 रुपे पर annum तो जानकारी के लिए बता दू कि ये premium के अंदर tax include नहीं है के उपर आपको tax भी साथ में देना है तो यहाँ पर मैंने जो select किया है policy term है 21 साल policy premium term है 10 साल आपकी age है 35 साल हमने select किया है basic term assured आपको जो मिलने वाला है वो है 11,00,000 रुपे और large premium boost आपको मिलेगा 20% तो यहाँ पर आप यहाँ पर देखिया आपको एक साल से लेके 10 साल तक आपको पैसे भरना है हर साल एक लाख रुपे फिर 11 साल पर आपको कुछ नहीं मिलेगा और 12 साल पर आपको 10 साल के लिए मिलेगा आपको 14,00,000 रुपे जो कि है 140% into annual premium का और इसके साथ में आपको guaranteed maturity payout जो कि 20% है वो भी आपको मिलेगा करीब साड़े 3,00,000 जितना तो यहाँ पर दोस्तों आपने 10,00,000 रुपे का premium भरा है 10 साल के लिए और आपको total benefit मिल रहा है करीब साड़े 17,00,000 जितना है तो दोस्तों यह था example regular income का इसके साथ में आपको 11,00,000 का term insurance भी मिलेगा अगर आपका premium एक लाख रुपे पर एनम है तो अब हम बात करेंगे endowment plan की यहाँ पर भी आपका annualized premium है एक लाख रुपे policy term है 21 साल policy premium term है 10 साल basic sum insurance है 11,00,000 और large premium boost है 20% यहाँ पर भी आपको 10 साल तक 10,00,000 रुपे भरने हैं उसके बाद में आपको अगले 10 साल तक कुछ नहीं मिलेगा और direct 20 साल में आपको मिलेगा guaranteed payout करीब 10,00,000 जितना और इसके साथ में 21 साल पर आपको मिलेगा guaranteed maturity payout वो भी बिल्कुल उसके जितना ही होगा तो यहाँ पर आपने total premium बना है 10,00,000 रुपे और आपको मिल रहा है 21,13,440 रुपे दोस्तो यह थी जानकारी endowment plan की जिसके अंदर आपको मिलता है 10,00,000 के investment पर करीब 20,00,000 रुपे लेकिन यह आपको सीधे end पर maturity पर lump sum मिलेंगे regular plan की तरह हर साल आपको नहीं मिलेंगे और यहाँ पर मिलने वाला जो भी return है tax free रहेगा तो दोस्तो मैं अशा करता हूँ कि आपको यह जानकारी समझ में आई होगी यह वीडियो पसल दाया होगा अगर आपको कोई दिक्कत परिशानी है इस जानकारी में यहाँ पर comment में आप comment लिख कर मुझे पता सकता है तो मैं जी ग्रिश्पर्मार अब आपसे विदा लेता हूँ मिलते हैं अगले वीडियो में एक और महत्तर पुरुचानकारी के साथ चैहिन चैभारत